Hello friends, Hindi electronic experiment में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो का टॉपिक है Basic component part थ्री, जो कि फ्रेंड्स पिछले वीडियो में मैंने आपको कुछ बेसिक जानकारी दी थी कंपोनेंट के रिलेटेड। तो मैं आज बात करने वाला हूँ एक कंपोनेंट के ऊपर, जैसा कि फ्रेंड्स उस कंपोनेंट का नाम है diode. What is diode, diode के वर्किंग टाइप्स और यूज। तो मैं आज डायोड के ऊपर मैं पूरे डिटेल्स में आपसे बात करने वाला हूं और डायोड के ऊपर मैं आपको अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे को प्रेस कर दें, जो वीडियो का नोटिफिकेशन है आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि डायोड आखिर है क्या। तो चलिए मैं आपको डायोड के ऊपर बताता हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आपको डायोड, तो डायोड एक प्रकार का ए, कहे तो डायोड एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट है और जिसके दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जैसे कि इसके दो टर्मिनल्स होते हैं, जो कि पहला टर्मिनल्स की बात करें तो एनोड होता है और दूसरा होता है कैथोड। तो फ्रेंड्स, एनोड का मतलब होता है, एनोड का मतलब होता है प्लस, जैसे कि एनोड का मतलब होता है प्लस और कैथोड का मतलब होता है माइनस। तो अब बात करते हैं कि डायोड आखिर बनता कैसे है, डायोड की जो बनावट होती है कैसे होता है और डायोड कैसे बनता है। तो फ्रेंड्स, डायोड एक प्रकार का कहें तो अर्धचालक सेमीकंडक्टर मटेरियल का बना होता है। जैसा कि फ्रेंड्स आपने सेमीकंडक्टर नहीं जानते तो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे ऑलरेडी सेमीकंडक्टर के ऊपर वीडियो बना दिया गया है, आप जाकर वहाँ पे देख सकते हो कि सेमीकंडक्टर आखिर है क्या। तो फ्रेंड्स, सेमीकंडक्टर का जो डायोड है वो बनता है जैसे कि आप सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया या सेलेनियम होता है। तो अब चलिए बात करते हैं डायोड का आखिर यूज कहाँ पे किया जाता है। तो फ्रेंड्स, डायोड का जो बेसिक जो काम होता है rectifier and signal limiters and voltage regulators and switching and signal demodulator और ऑक्सीलेटर्स के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। या हम बोल सकते हैं कि डायोड एक डायोड का जो बेसिक जो काम होता है इलेक्ट्रॉनिक करंट को सिर्फ एक दिशा में बहने का काम करता है। और इसका जो symbol की बात करें, जैसा कि डायोड का symbol किस प्रकार होता है, तो फ्रेंड्स डायोड का जो symbol है इस प्रकार आपको दिखने को मिलता है। आपको इस तरह के आपको इसका जो symbol है इस तरह के होता है। और इसमें भी आपको देखिए यहाँ पे एनोड और कैथोड दिख रहा होगा। जैसा कि फ्रेंड्स मैंने एनोड का मतलब होता है माइनस और कैथोड का मतलब होता है माइनस, सॉरी एनोड का मतलब होता है प्लस और कैथोड का मतलब होता है माइनस।
तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आखिर डायोड किस तरह से काम करता है। जैसे कि फ्रेंड्स, डायोड एक तरफ से करंट को फ्लो होने देती है और दूसरी तरफ से फ्लो नहीं होने देती है। जैसा कि फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से करंट को फ्लो कराना चाहें, जैसे कि एसी सप्लाई यहाँ से मैंने फ्लो कराया है, जैसा कि देखिए इस तरह से मैंने एसी सप्लाई को फ्लो कराया, तो हमें इस तरफ आपको प्लस वोल्टेज मिलती है। अगर इस तरफ से आप वोल्टेज को फ्लो कराएं तो यहाँ पे प्लस मिलती है। अगर आप इस तरह से करंट फ्लो कराना चाहे, जैसे कि इस तरह से आप करंट को फ्लो कराना चाहें, तो आपको इस तरफ से करंट को बाहर नहीं जाने देता है। यहाँ पे जो यहाँ पे देखिए एक लंबा सा रेखा दिख रहा होगा, तो इस तरफ जो करंट है फ्लो नहीं करने देता है। जैसे कि डायोड एक तरफ से काम करता है और दूसरी तरफ से काम नहीं करता है। तो अब डायोड को फिजिकली आप देखो, जैसे कि आज के समय में आपको डायोड को सर्किट में देखो तो आपको इस तरह के आपको डायोड दिखने में होता है। और आपको इसमें भी देखिए दो टर्मिनल्स होते हैं और आपको फिजिकली देखे तो आपको ऐसा दिखने में होता है। तो अब बात करते हैं कि डायोड को मल्टीमीटर से कैसे टेस्टिंग किया जाता है। तो आप समझ ही गए होंगे कि जैसे कि डायोड एक तरफ से काम करती है, एक तरफ से काम नहीं करती है। तो डायोड को चेक करने के लिए आपको मल्टीमीटर को बजर रेंज पे, जैसे कि कंटिन्यूटी पॉइंट पे सेट करके आप एक तरफ से देखें तो कुछ कंटिन्यूटी शो करती है और दूसरी तरफ से कंटिन्यूटी शो नहीं करती है। और इससे जो है बजर नहीं बजना चाहिए, अगर बजर बजता है तो डायोड शॉर्ट है, वो ख़राब है। तो आप समझ गए होंगे कि आखिर डायोड को मल्टीमीटर से कैसे टेस्टिंग किया जाता है। तो अब बात करते हैं डायोड के कुछ नंबर्स के बारे में। जैसे कि फ्रेंड्स, डायोड के जो नाम से हैं, जैसे कि I N diode है और कुछ I N diode जो काम करता है एसी सप्लाई में I N diode ज़्यादातर यूज में लिया जाता है। जैसे कि यहाँ पे I N diode यहाँ पे देखिए दिख रहा होगा, तो ये I N diode आपको एसी सप्लाई में रेक्टिफायर के लिए इस I N diode को यूज किया जाता है। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे आपको और डायोड दिख रहा होगा, F R diode, S R diode और you are diode और I R diode. ये सब डायोड है जो कि D C to D C में काम करती है, मतलब डी सी सप्लाई में ये काम करती है, क्योंकि जो एफ आर डायोड है ये हाई पावर का होता है। जैसे कि ज़्यादा मतलब तुरंत हमें वोल्टेज चाहिए तो ये एफ आर डायोड और एस आर डायोड और you are diode और I R diode, ये सब जो है फास्ट डायोड है, जो कि डीसी में ये डायोड है सब वर्क करते हैं।
तो अब चलिए मैं बात करता हूँ डायोड के टाइप्स के ऊपर, जैसे कि डायोड के जो कितने टाइप्स होते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स डायोड के टाइप्स की बात करें तो ऐसे मेरे पास डायोड आपको फाइव डायोड के बारे में मैंने आपको बताऊंगा। जैसे कि फ्रेंड्स पहला जो डायोड की बात करें तो जैसा कि फ्रेंड्स पहला डायोड है सेमीकंडक्टर। देखिए पहला डायोड है सेमीकंडक्टर और दूसरा डायोड है zener diode है और जो तीसरा नंबर है photo diode है और जो कि फोर नंबर है led diode और जो फाइव नंबर है singnal diode. तो चलिए मैं आपको एक एक करके बताऊंगा कि zener diode, जैसे कि semiconductor diode के बारे में मैंने पहले बता दिया है और अब बात करते हैं zener diode के। तो चलिए मैं आपको zener diode के बारे में बताता हूँ कि zener diode आखिर है क्या। तो फ्रेंड्स zener diode के बारे में देखिए, zener diode क्या है। तो zener diode एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है और जो करंट को सिर्फ एक दिशा में बहने का काम करता है। तो zener diode जो है एक तरफ से करंट फ्लो करती है, जैसे कि semiconductor diode जैसे काम करता है उसी तरह से ये zener diode काम करता है। तो इसका जो कार्य की बात करें, मतलब कि ये किस तरह से वर्किंग करता है, तो ये आउटपुट सप्लाई को फिक्स रखने के लिए इसे यूज में लिया जाता है। और जो ये zener diode है ये रिवर्स बाइस में काम करता है, जैसा कि सेमीकंडक्टर जो काम करता है फॉरवर्ड बाइस में काम करता है, ये उल्टा ही काम करता है, जैसे कि ये, ये रिवर्स बाइस में ये काम करता है। तो चलिए मैं आपको इसका पूरे में मतलब आपको समझाने की कोशिश करूंगा। जैसा कि फ्रेंड्स ये zener diode है एक फिक्स वोल्टेज वाला जो zener diode होता है। फिक्स का मतलब है कि अगर इस डायोड का जो कि इसमें कुछ नंबर्स होते हैं तो नंबर्स के मुताबिक काम करते हैं। जैसे कि आपको फिजिकली में आपको समझा दूं, जैसे कि फिजिकली में आप देखें, इसके फिजिकली में आप शेप देखोगे तो आपको इस तरह के आपको दिखने को मिलते हैं। तो ये जो डायोड है एक तरह से माने तो ये फिक्स डायोड होता है। जैसे कि इसमें टेन आपको टेन वोल्ट की अगर ये zener diode है तो ये जो इनपुट सप्लाई देगी ये टेन वोल्ट देगी। अगर आप इसे, जैसे कि मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, जैसे कि ये टेन वोल्ट की zener diode है, अगर यहाँ पे मैं बैटरी से जोड़ दूँ, जैसे कि आप बैटरी है, जैसे कि ये बैटरी हो गया, देखिए एक तरह से मान लीजिए कि ये बैटरी हो गया, ये देखिए ये बैटरी के दो टर्मिनल्स है, ये हो गया प्लस और ये हो गया माइनस। और मान लीजिए कि ये जो बैटरी है आपके पास, अगर ये बैटरी है बीस वोल्ट की है, जैसे कि बीस वोल्ट की ये बैटरी है, और मैं इससे जो कनेक्ट कर देता हूँ, जैसे कि इस तरह से मैं प्लस को कनेक्ट कर देता हूँ, तो अगर आपको इनपुट में अगर मिलेगी तो ये इनपुट में आपको टेन वोल्ट ही मिलेगी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से ये zener diode काम करती है। अगर आप इसमें चाहे तो बीस वोल्ट दो, चाहे बारह वोल्ट दो, या आप बाईस वोल्ट दो, या कितना भी वोल्ट दो, तो ये फिक्स है कि आपको ये दस वोल्ट देगी ही देगी। तो ये इस तरह से zener diode काम करता है। तो अब चलिए मैं दूसरा बात करता हूँ, जैसे कि तीसरा नंबर है photo diode. आखिर photo diode है क्या? जैसा कि फ्रेंड्स photo diode एक प्रकार का अर्धचालक युक्ति है जो कि प्रकाश के ऊर्जा और ऊर्जा या विद्युत धारा में बदलती है। तो photo diode को आपको समझाने के लिए मैं आपको बता दूं, जैसे कि फ्रेंड्स आप अगर सोलो सोलर पैनल देखा होगा, जैसे कि प्रकाश से वो बैटरी को चार्ज करती है, तो उसी तरह से जो photo diode है सेम हम कह सकते हैं कि ये जो सोलर पैनल होता है ये photo diode ही है। जैसे कि आपको इस पर प्रकाश, जैसे कि photo diode पर अगर प्रकाश पड़ता है तो ये विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। जैसा कि आप इसका जो symbol दिखाने की कोशिश करूं, जैसा कि इस तरह का आपको symbol होता है। तो देखिए इस symbol में आपको देखिए यहाँ पे एरो, तीर के एरो दिख रहेंगे, जैसा कि यहाँ पे देखिए आपको एरो दिख रहा होगा, जैसा कि यहाँ पे देखिए तीर का एरो दिख रहा है। तो इस पे जो प्रकाश पड़ता है तब ये काम करता है photo diode. तो अगर आपको इसका जो फिजिकली शेप देखें तो आपको इस तरह के आपको दिखता है, जैसे कि ब्लैक, और इसमें भी प्लस माइनस होता है। आपको बहुत सारे इसका जो शेप देखोगे तो आप इसका जो बहुत सारे हैं, तो मैं आपको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे इस तरह का लिया था। तो फ्रेंड्स इस video में इतना ही। अगले video में आपको led diode और singnal diode के बारे में बताऊंगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो video है बहुत ही लंबा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर मेरा video पसंद आया तो लाइक और शेयर करें, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे को प्रेस कर दें, जो video का नोटिफिकेशन है आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड्स अगले video में आपको बताएंगे photo diode के और singnal diode के बारे में।